हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि आज सेकेंड फरवरी है। आज आप लोग उम्मीद कर रहे होंगे कि आज आपका ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा फोर्थ फेज का, जैसा कि मैं बहुत पहले ही बताया था। ठीक है फ्रेंड्स, और मैं कल ही इस पे वीडियो लाने वाला था, क्योंकि जब मैं कल आरटीआई रिप्लाई वाला वीडियो डाला था तो उसमें मैं बताया था कि रात में ही अपलोड कर दूंगा, बट टाइम नहीं मिल पाया फ्रेंड्स, तो मैंने ये वीडियो नहीं डाला कल रात में। अब आज सुबह मैं इसको पब्लिश करूँगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स अब हम इस पर बात करेंगे फोर्थ फेज एग्ज़ाम डेट का डिटेल्स क्या है, कि फुल शेड्यूल कब से कब तक रहने वाला, ऑफिशियल नोटिस और सिटी इंटीमेशन कब आएगा। और आप जान रहे हैं किसी फेज़ में केवल बारह दिन एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, बाकी दिन बीच में हॉलीडेज़ रह रहे हैं। तो हम चर्चा करेंगे किस किस दिन हॉलीडे हो भी सकते हैं इस बीच, इस पर भी चर्चा करेंगे, क्योंकि आप जान रहे हैं बारह दिन चौबीस शिफ्ट में ये टोटल एग्ज़ाम हो रहे हैं। ठीक है, तो आरटीआई रिप्लाई वाला अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो उसे ज़रूर देख लें, क्योंकि वहाँ से आपको ये कन्फर्मेशन मिल जाएगा कि कंपटीशन वगैरह कितना है। अगर आप एग्जाम देने से पहले कंपटीशन चेक कर लेंगे कि अटेंडेंस वगैरह कितना रहे तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। और एक्सपेक्टेड कट ऑफ भी आप देख सकते हैं कि आपके लिए मान लीजिए कि सेफ स्कोर कितना हो सकता है और कितने पे आपको सी बी टी टू का प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना चाहिए, तो उससे पहले वो वीडियो पड़ा हुआ है। ठीक है, मैं उसे नॉर्मली कहता नहीं हूँ, बट ये दोनों वीडियो थोड़े इंपॉर्टेंट लग रहे हैं मेरे नज़र में, तो ये दोनों वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए, चाहे आप एग्जाम दे चुके हों या फिर अभी देने वाले हों, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं फ्रेंड्स। ठीक है, फिर इसके बाद मैं अभी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का जो इशू चल रहा है उसे वीडियो बनाने वाला हूँ। फिर उसके बाद मैं बताऊंगा कि आंसर की रिजल्ट वगैरह कब आएंगे और सी बी टी टू कब हो सकता है। ठीक है, तो हम आज बात कर लेते हैं फ्रेंड्स फुल शेड्यूल का। तो जैसा कि मैं पहले ही बताया था कि जो सेकंड फेज़ था, आ, मैं आपसे बोला था कि आपका स्टार्ट हो जाएगा कब, चौदह अब सोलह जनवरी से, तो वो स्टार्ट हुआ था, जैसे मैक्सिमम लोग चौदह बोले थे, ठीक है, लेकिन मैं सोलह बोला था। क्यों? क्योंकि चौदह और पंद्रह को खिचड़ी का हॉलीडे था, लगभग सभी जगह वो मनाया जाता है। ठीक है, तो सेकंड फेज जो आपका हुआ सोलह से लेकर के तीस जनवरी तक चला। ठीक, तीसरा फेज आपका इकतीस से लेकर के और इकतीस जनवरी से लेकर बारह फरवरी तक है। ठीक, अब बात आती है चौथे फेज की। तो चौथे फेज में मैं हॉलीडे चेक किया हूँ फ्रेंड्स, तो तेरह फरवरी को ऐसा कोई हॉलीडे खास दिखा नहीं रहा है। वैसे गूगल पर सर्च करेंगे तो रोज़ कुछ ना कुछ कोई ना कोई हॉलीडे कोई ना कोई फेस्टिवल दिखाता रहता है। ठीक है, लेकिन मेरे नज़र में तेरह को कोई हॉलीडे दिख नहीं रहा है, यानी कि हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं कर सकते फ्रेंड्स, क्योंकि फ्यूचर की बातें होती हैं। ठीक है, और रेलवे के ऊपर डिपेंड करता है किस दिन हॉलीडे मानता है किस दिन नहीं मानता है। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि तेरह को ही आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, मैं दिखाता हूँ पहले कुछ हॉलीडे लिस्ट जो मुझे लगता है कि इसमें से कोई एक दो हॉलीडे हो सकते हैं। ठीक, देखिए सोलह फरवरी की एक हॉलीडे मुझे लगा है बसंत पंचमी, इसमें हॉलीडे शायद होना चाहिए। ठीक है, और फिर उन्नीस को है शिवाजी जयंती, इसके चांसेस कम है क्योंकि ये शायद केवल महाराष्ट्र में मनाया जाता है। ठीक है, और फिर फरवरी पच्चीस जो थर्सडे को है हज़रत अली's बर्थडे, इसमें हो सकते हैं हॉलीडे, ये यूपी में मनाया जाता है। और ये भी हो सकता है फ्रेंड्स कि मान लीजिए जिस स्टेट में इसको हॉलीडे माना जाता हो, उस स्टेट में उस दिन कोई एग्ज़ाम ना हो, स्टेट वाइज कर दिया जाए, ठीक है। ये पॉसिबिलिटी है कि उस स्टेट में कोई सेंटर उस दिन ना बने, ठीक है। वैसे लगता है कि नेशनल लेवल पे एग्ज़ाम कराया जा रहा है कंबाइंड, तो शायद स्टेट वाइज ना माने, ये भी हो सकता है। तो अगर स्टेट वाइज नहीं मानते हैं तो मुझे क्या लगता है, फिर मान लीजिए सत्ताईस फरवरी को गुरु रविदास जयंती है, तो मुझे लगता है सोलह और सत्ताईस फरवरी दो दिन छुट्टी हो सकता है। ये बीच वाला जो लग रहा है शिवाजी जयंती, हज़रत अली बर्थडे, थोड़ा उम्मीद कम लग रहा है क्योंकि हज़रत बर्थडे यूपी मनाया जाता है, शिवाजी जयंती महाराष्ट्र मनाया जाता है, बसंत पंचमी लगभग सभी जगह मनाया जाता है, मतलब सात आठ स्टेट्स में मनाए जाते हैं। तो थोड़ा सा इसका मतलब ज़्यादा है पॉसिबिलिटी कि इस दिन हॉलीडे रखा जाए, ठीक है। तो इसीलिए मैंने, आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ थंबनेल में क्या लिखा है, तेरह फरवरी से अट्ठाईस फरवरी के बीच, यानी इसके बीच किसी भी बारह दिन एग्जाम्स कराए जा सकते हैं। जिस जिस फेज में बीच बीच में गैप हुआ मैं बताया हूँ कि इस इस दिन गैप है, मैं सबसे पहले बताया हूँ, ठीक है, गैप बीतने के पहले, क्योंकि क्या करता हूँ मैं सर्वे करा लेता हूँ किस दिन किसका एग्जाम है, किस दिन किसका एग्जाम नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं इसका बात कर रहा हूँ, तो ये तेरह से लेकर के अट्ठाईस के बीच में कभी भी बारह दिन के एग्ज़ाम हो सकते हैं, क्योंकि आपको मालूम है कि जो जिस हिसाब से चल रहा है एग्ज़ाम वो टोटल पाँच फेज में एग्ज़ाम हो सकते हैं, यानी कि चौबीस चौबीस फेज अगर चौबीस चौबीस शिफ्ट अगर हम बात करें टोटल एक सौ बीस शिफ्ट में एग्ज़ाम हो सकते हैं, ठीक है। और बारह बारह दिन यानी साठ दिन में एक सौ बीस शिफ्ट में टोटल एग्ज़ाम हो सकते हैं, टोटल पाँच फेज में। कभी कैंडिडेट्स कम कम बुलाए जा रहे हैं, कभी कैंडिडेट्स अधिक बुलाए जा रहे हैं, लेकिन ऑन एन एवरेज देखा जाए तो पाँच फेज होने वाला है और सभी में बारह बारह दिन एग्जाम होंगे, यानी चौबीस चौबीस शिफ्ट, यानी कि टोटल साठ दिन एक सौ बीस शिफ्ट पाँच फेज में, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें नोटिस कब तक आएगा, सिटी इंटीमेशन कब आएगा, तो फ्रेंड्स अगर तेरह तारीख को आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाता है, मीन्स थर्टीन फरवरी को, तो आज आपको नोटिस देखने को मिल जाएगा इस रिलेटेड शाम तक, ठीक है। जितने बजे नॉर्मली आता है तीन चार बजे तक नोटिस आ जाता है, ठीक है। तो आप लोग इंतज़ार करें, शाम तीन चार बजे तक इसका नोटिस आ जाएगा। उसमें लिखा हुआ मिलेगा कि आप अगले दिन से यानी कि तीन फरवरी से रात के नौ बजे से अपना डेट और सिटी इंटीमेशन चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वहाँ पे केवल लिखा रहेगा नौ बजे से, लेकिन मैं बता दूँ पिछले बार भी नौ बजे लिखा हुआ था और आपका डेट और सिटी इंटीमेशन मेरे ख्याल से चार या पाँच बजे ही ओपन हो गया था, कैंडिडेट्स चेक करने लगे थे, ठीक है। तो आप लोग भी पहले ही ट्राई कर सकते हैं, भले वहाँ लिखा हुआ नौ बजे आएगा, अगर ऐसा लिख के आता है यहाँ पे तो उम्मीद है इस बार भी पच्चीस लाख सत्ताईस लाख के आसपास बुलाए जाएंगे कैंडिडेट्स, ठीक है। तो उसके पीछे आप मत पड़िए, बस आप आज नोटिस का वेट करिए। आज पूरा चांस है नाइन्टी परसेंट कह सकते हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट भी कह सकते हैं कि पूरा चांस है आज नोटिस आ जाएगा, क्योंकि थर्टीन फरवरी को कोई हॉलीडे नहीं है। अगर हॉलीडे रहता है तभी बीच में गैप रखा जाता है, मैं पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। तो उम्मीद यही है कि आज शाम तक आपको नोटिस देखने की मिल जाएगी, चार बजे पाँच बजे छः बजे तक मैक्सिमम मिल जाएगा नोटिस। और कल रात में आप चेक कर सकते हैं, अगर पाँच बजे नहीं आता नौ बजे जरूर आ जाएगा आपका सिटी इंटीमेशन, ठीक है। बस आपको क्या करना है, अपना डिटेल सही फिल करना है और अपना मेल और एसएमएस भी चेक करना है, क्योंकि जिनका एग्जाम शेड्यूल होगा उनको कल तक मेल और एसएमएस भी सेंड कर दिए जाएंगे। और जिनका मेल और एसएमएस का व्यवस्था नहीं है, मान लीजिए ईमेल आईडी खो गया, उसका पासवर्ड वगैरह खो गया है, मोबाइल नंबर खो गया है, तो उन्हें क्या करना पड़ेगा, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड बहुत केयरफुली फिल करना पड़ेगा, क्योंकि अगर उनका रॉन्ग हो जाता है तो उनके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है, क्योंकि उनका बोलेगा कि आपका इस फेज में नहीं है, तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा फ्रेंड्स। तो आपको क्या करना है, केयरफुली वर्क करना है। अगर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो ठीक है, अगर रेलवे आपसे किसी माध्यम से कॉन्टैक्ट नहीं कर पा रहा है या ईमेल से एसएमएस से, तो फिर आपको बहुत अलर्ट होना पड़ेगा।
आपके पास अपना एप्लीकेशन नंबर ज़रूर होना चाहिए कहीं से भी। वैसे फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर का ऑप्शन भी आ रहा है, वहाँ से आप ले सकते हैं और उसे केयरफुली उसको आपको फिल करना होगा। अगर केयरफुली आप फिल नहीं करेंगे तो आपका एग्ज़ाम छूट भी सकता है। क्यों? क्योंकि उसमें लिखेगा आपका इस फेज़ में नहीं है। तो इसके लिए आपको तैयार रहना होगा, अलर्ट रहना होगा। बाकी जिसके पास एसएमएस और मेल की सुविधा है उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसे एसएमएस और मेल ज़रूर आएंगे, ठीक है। किसी के पास क्या है, एक सुविधा नहीं, एक सुविधा है। मान लीजिए किसी का मान लीजिए मोबाइल मतलब मोबाइल नंबर नहीं है, वो वाला एसएमएस नहीं आ सकता है। किसी का मान लीजिए ईमेल नहीं है, मोबाइल है, तो किसी केवल एसएमएस आएगा, मेल नहीं आएगा। तो ऐसे भी हो सकते हैं कंडीशन। तो आपको आपके हिसाब से वो एडजस्ट करना पड़ेगा। लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा जिसके पास कुछ भी नहीं है वो फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर जा करके registration number forget registration number पर जा करके अपना क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर वहाँ से निकाल लेना है और केयरफुली फिल करना है। उसमें ज़रा सा भी इधर उधर नहीं करना है, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम हो सकता है। और डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करते वक्त क्या करना है, उसमें शायद कोई स्लैश वगैरह यूज़ नहीं करना है, मैं भूल गया हूँ, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अगर मान लीजिए आपका डेट ऑफ बर्थ जो है और मान लीजिए एक फरवरी उन्नीस सौ बानवे, अगर मैं सपोज कर लेता हूँ एज नॉर्मल, ठीक है। तो फिर क्या हो जाएगा, इसमें आपको कैसे डेट ऑफ बर्थ फिल करना पासवर्ड में, तो आपको लिखना है zero one zero two one nine nine two पूरा लिखना है और बीच में कोई स्लैश नहीं रहेगा और जीरो जरूर इंक्लूड करेंगे क्योंकि डेज़ में भी टू डिजिट होता है, मंथ्स में भी टू डिजिट होता है और ईयर वाले में आपको फोर डिजिट फिल करना है पूरा, बीच में कोई स्लैश वगैरह नहीं लगाना। अगर आप लगाएंगे तो आपका क्या होगा, लिख देंगे डायरेक्टली आपका इस फेज में नहीं है, भले इस फेज में पड़ा हो चाहे ना पड़ा हो, ठीक है। तो आपको केयरफुली ये वर्क करना है फ्रेंड्स, ठीक है। और बाकी जो ई डब्ल्यू एस वालों का इशू है कि सर्टिफिकेट कब से लगेगा, तो ये इशू केवल ई डब्ल्यू एस वालों का नहीं है फ्रेंड्स, इसके साथ साथ ओ बी सी वालों का भी है, एस सी एस टी वालों का भी है, ठीक है। ये इशू सबके साथ हो रहा है, सब लोग परेशान हैं। तो मैं ये वीडियो लाने में सर्टिफिकेट वाला कि सर्टिफिकेट कब से कब तक का होना चाहिए, अगर पुराना है तो क्या हो सकता है, अगर पुराना नहीं बनवा पाया उस टाइम तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है, आगे मुझे क्या करना चाहिए, तो ये सारी बातें मैं बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। वो सभी कैटेगरी के लिए होने वाला, जो रिजर्व कैटेगरी you are को छोड़ करके, यानी E W S, O B C, S C, S T. O B C में भी दो तरह के ओ बी सी होते हैं, एक एन सी एल होते हैं, एक सी एल होते हैं। एन सी एल मतलब नॉन क्रीमी लेयर, जिनको रिजर्वेशन की जरूरत होती है, जिनको रिजर्वेशन मिलता है। एक होता है क्रीमी लेयर, जिनको you are में ट्रीट किया जाता है, तो वो ओबीसी टिक नहीं करते हैं नॉर्मली, ठीक है। या फिर टिक करते हैं तो सी एल लिख देते हैं, तो उनको क्या होता है, सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं होती है, उनको चाहे ओबीसी क्रीम क्रीमी लेयर के हैं या फिर उनको you are के हैं, बात एक ही है, क्योंकि उनको कोई रिजर्वेशन नहीं मिलता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो रिजर्वेशन वाली जो इशू है मैं अभी वीडियो लेकर आने वाला हूँ। अभी पहले आप ये वीडियो देखिए, इसको समझिए, और इसके बाद भी कोई प्रॉब्लम हो, अगर कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी शाम तक आप नोटिस का वेट करें, मुझे उम्मीद है पूरा कि शाम तक नोटिस आ जाएगा और कल शाम तक आप चेक कर पाएंगे अपना डेट और सिटी इंटीमेशन वगैरह, ठीक है। और अभी कल भी ऐसा होगा, बहुत कैंडिडेट्स का लिस्ट इस लिस्ट में नहीं रहेगा, इस फेज़ में नहीं रहेगा, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपका भी आ जाएगा नेक्स्ट फेज़ में, लास्ट फेज में यानी फिफ्थ फेज़ में आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।